दोस्तों, अगर आपके whatsapp के ऊपर भी chat lock का ये फीचर शो नहीं हो रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने whatsapp के ऊपर chat lock के इस ऑप्शन को ला सकते हैं और कैसे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना गाइस, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे featuretech यूट्यूब चैनल में। गाइस, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं सामने यहाँ पर मेरा whatsapp है, तो सिंपल यहाँ पर मैं whatsapp को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद गाइज यहाँ पर मैं किसी की भी चैट को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। अब गाइज अगर आप किसी की भी चैट को whatsapp पर लॉक करना चाहते हैं तो ये फीचर भी आपको whatsapp ने दे दिया है। आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, आपको क्या करना है, अगर आप किसी की भी चैट को लॉक करना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद व्यू कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपने नीचे आना है। नीचे आने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं ये फीचर यहाँ पर आ चुका है chat lock का, ठीक है। आपने सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिया गया है lock this chat with fingerprint, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट तभी आप चैट को लॉक कर सकते हैं, ठीक है। आपने क्या करना है, अगर आप किसी की भी चैट को लॉक करना चाहते हैं तो आपने इसको यहाँ पर इनेबल करना है। उसके बाद आपने फिंगरप्रिंट को यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी चैट जो है वो लॉक हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पर व्यू के ऊपर क्लिक करना तो यहाँ पर ये chat lock हो चुकी है, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे यहाँ पर मैं आ जाता सबसे टॉप पर लॉकेट चैट का ये ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपने जैसे आप फिंगरप्रिंट लगाते हैं तो यहाँ पर जो भी आपने chat lock की है वो यहाँ पर शो हो जाएगी, ठीक है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं इसको यहाँ से दोबारा से मैं अनलॉक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं आता हूँ chat lock पे, इसको यहाँ पर मैं ऑफ करता हूँ। उसके बाद मैं फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि chat lock ऑफ हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ बैक, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये चैट यहाँ पर शो हो रही है। अब गाइज आपको मैं बता दूं, अगर आपके whatsapp के ऊपर भी ये chat lock का फीचर शो नहीं हो रहा है तो आप कैसे ला सकते हैं। आप इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइज आपने क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, ठीक है। जैसे आप प्ले स्टोर पर जाएंगे यहाँ पर आपने सर्च बार में टाइप करना है whatsapp, ठीक है। जैसे आप whatsapp टाइप करते हैं सबसे टॉप पर whatsapp आ जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पर whatsapp आ चुका है। यहाँ पर मैंने whatsapp को अपडेट किया है, ठीक है। अगर आपके whatsapp में अपडेट मांग रहा है तो आपने अपने whatsapp को अपडेट कर लेना है। जैसे आप whatsapp को अपडेट करते हैं उसके बाद वो सारे फीचर आपके whatsapp में आ जाएंगे, ठीक है।
आशा करता हूँ गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। featuretech यूट्यूब चैनल पर नए गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए गाइज आप सभी का धन्यवाद।